हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Star Kitchen में। तो आज मैं लेकर आई हूँ मटर पनीर की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाना। तो हमने लिया एक कढ़ाई और उसमें डाल दिया है दो बड़ा चम्मच ऑयल। और ये ली है ढाई सौ ग्राम पनीर, एकदम फ्रेश ताज़ा पनीर ली है। इसको हमने छोटे छोटे क्यूब शेप में कट कर लिया है। तो बस तेल को करेंगे गरम और सबसे पहले हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। आपको अगर पनीर बना रहे हैं तो आप बिना फ्राई करे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको नहीं करना है तो आप बिना पनीर फ्राई करे भी बना सकते हैं। तो हम थोड़ी सी इसको फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो please like, subscribe and share कीजिए। और इस तरीके से एक बार पनीर बना के ज़रूर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनती है और कुछ समय में ही बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने पनीर को हल्का सा फ्राई कर लिया है और इसको अब निकाल लेंगे। और जो बचा हुआ ऑयल है उसका इस्तेमाल हम इसी पनीर में बनाने में करेंगे। तो चलिए चलते हैं बनाने के लिए। तो हमने लिया है एक एक चम्मच जीरा और ये हमने प्याज कटी हुई एक दो हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन लिया है। इनको हम पहले हल्का सा फ्राई कर लेंगे, पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। और ऑयल जो ज़्यादा दिख रहा है वो ज़्यादा नहीं है क्योंकि हम इसी में अपनी पूरी रेसिपी बना के तैयार करेंगे, तो इसलिए ऑयल ज़्यादा नहीं है। आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, बाद में इस्तेमाल और कर सकते हैं और ले लें। और ये ले लिए हमने काजू, लगभग छोटी कटोरी से एक कटोरी। तो इनको अच्छी तरीके से जिनका हल्का सा कलर चेंज हो जाए प्याज का, तब तक हम इनको भूनते रहेंगे। इसी तरीके से हम चलाते हुए हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। देखिए हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है, तो अब ऐड कर देंगे हम टमाटर। तो कुछ हमारे टमाटर के साथ भी प्याज पक के तैयार हो जाएगी। तो जब तक टमाटर हमारे अच्छे पकेंगे नहीं तब तक हम एकदम परफेक्ट तरीके से इनको गला लेंगे। तो बस इस तरीके से हम चलाते हुए इनको भून लेंगे और कुछ देर के लिए इनको कवर करके छोड़ देंगे। कवर करने से क्या होता है कि थोड़ा जल्दी पक के तैयार हो जाते हैं और टाइम कम लगता है। इसमें हमने एक चम्मच नमक भी ऐड कर दिया टेस्ट के अनुसार। आप चाहें तो पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं नमक और बाद में भी कर सकते हैं। तो देखिए एकदम बढ़िया से हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं और प्याज भी पूरी तरीके से पक चुकी है। लगभग तीन से चार मिनट के लगभग ये तीन मिनट में लगभग कम्प्लीटली पक चुकी है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे और उसको ठंडा करने के बाद उसकी ग्रेवी तैयार कर लेंगे, एक पेस्ट बना लेंगे। और अब जो बचा हुआ तेल था उसमें हमने जीरा, एक बड़ा इलायची, लौंग और काली मिर्च डाल दी है।
और बस जो हमने पेस्ट तैयार किया था उस मसा, प्याज, टमाटर, धनिया मिर्ची, अदरक का, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और बस वैसे भी वो ऑलरेडी पका हुआ था हमारे प्याज और टमाटर वगैरह तो हम उनको थोड़ा सा और पका लेंगे। जो हमने पानी इसमें ऐड किया था पीसते वक्त, उसको हम थोड़ा सा और पकाएँगे। और देखिए हमारा लगभग मसाला पक के तैयार हो चुका है तो अब ऐड कर देंगे हम जो सूखे मसाले हैं। तो एक बड़ा चम्मच हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर, अपने अकॉर्डिंगली मिर्ची, जिस तरीके से आपको तीखा रखना है। और एक एक बड़ा चम्मच हल्दी गरम मसाला पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, ये लिया हमने बड़ा चम्मच कश्मीरी पाउडर। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और दो बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। मिर्ची अपने अकॉर्डिंग इस्तेमाल करें, जिस तरीके से आपको तीखा रखना है आप उसी हिसाब से मिर्ची को डाल सकते हैं। और देखिए हमारा मसाला अच्छी तरीके से पक के तैयार हो चुका है। एकदम हमने मीडियम फ्लेम पर ही इसको पकाया है। तो अब ऐड कर देंगे जो हमारी फ्राई करी हुई पनीर रखी हुई थी तो उसको ऐड कर देंगे इस मसाले में और अच्छी तरीके से चला लेंगे। अच्छी तरीके से मसाले में कोट कर लेंगे पनीर को। और हमने ली है लगभग एक कटोरी मटर और ये सफोला जो मटर आती है वो ली है। इसको हमने पहले से ही गर्म पानी में उबाल लिया था तो एकदम सॉफ्ट हो चुकी है और अच्छी तरीके से वॉश भी कर लिया है। तो बस इसको हम ऐड कर देंगे और पनीर के साथ मसाले में अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देंगे। और लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए हम थोड़ी देर के लिए इस तरीके से मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। बहुत ही बढ़िया बनती है इस तरीके से और इसमें समय ज़्यादा नहीं लगता है इस तरीके से बनाने में। तो बहुत ही जल्दी बन के देखिए कितनी बढ़िया बन के हमारी तैयार हुई, कुछ ही समय में ये बन के तैयार हो जाती है। अलग अलग मसाले आपको बनाने की ज़रूरत नहीं होती है, सारे मसाले एक साथ बना के आप इस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। आप चाहे तो पहले से ही ग्रेवी बना के तैयार रख सकते हैं और बस जल्दी बना सकते हैं पनीर को। तो देखिए कितनी बढ़िया रेसिपी हमारी बना के तैयार हो चुकी है। तो अब ऐड कर देंगे हम इसमें पानी, और पानी हम अपने हिसाब से करेंगे किस तरीके से हमें ग्रेवी रखनी है उसी हिसाब से हम पानी ऐड कर देंगे। तो हमें ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखनी है, थोड़ी सी पतली रखेंगे। तो हमने देखिए इतना पानी ऐड कर दिया है और हमारी पनीर को लगभग टेन मिनट हो चुके हैं पकते हुए। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बिल्कुल हमने मीडियम फ्लेम पे इसको पका के तैयार किया है। देखिए तो टेन मिनट हो चुके हैं और हमारी पनीर बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो इस तरीके से आप मिनटों में बना सकते हैं पनीर को, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।